नमस्ते बच्चों, रूम टू रीट से मैं हूँ आपका दोस्त ताहिर अली और आज मैं आपको सुनाने वाला हूँ एक नई कहानी कहानी के लेखक हैं क्रिस्टियोफर मेक बैले और चित्र बनाए हैं स्टिफेन वॉललेस ने इस कहानी का नाम है सूरज की सूजबूज सूरज अपने मक्के के खेत में अपने पिता के साथ बहुत मेहनत करता लेकिन हर रात लंगूर आते और उनके खेत को बरबाद कर देते सूरज अपने खेट को कैसे बचाएगा यही हम इस कहानी में सुनेंगे और देखेंगे तो आईए मेरे साथ इस सफर पर सूरज की सूजबूज सूरज और उसके पिता एक पहाड के पास रहते थे उस पहाड पर बहुत से लंगूर भी रहते थे सूरज और उसके पिता को अपने खेट में साथ साथ काम करना अच्छा लगता था पर लंगूर हमेशा उनको परेजान करते थे लंगूरों से खेट को बचाने के लिए उन्होंने अपने खेट को काटेदार तारों से घेर दिया पर लंगुरों ने घिरा तोड़ दिया वे बहुत परिशान हो गए कोई नया तरीका सोचना होगा उन्होंने सोचा बहुत सोचा खुब सोचा अगले दिन खेत में काम करते हुए भी वे सोचते रहे वे खेत से आकर नहाए उस रात लंगुर आए मक्के को बरबात किया खुब नहाए और पानी इधर फेलाया उधर फेलाया चारों तरफ देखकर सूरज और उसके पिता फिर से परिशान हो गए उन्हें कुछ नहीं सूच रहा था उन्होंने सोचा खुब सोचा अचानक सूरज को एक उपाय सूचा उस रात सूरज ने खुजली वाले पत्ते पानी में डाल कर छोड़ दिये लंगुरों को पिछले दिन बहुत मज़ा आया था वे दुबारा नहाने से खुद को रोग नहीं सके इस बार उन्होंने कोई मक्का बरबाद नहीं किया वे बस पानी में चपा चप करना चाहते थे पर अब वे खुजला रहे थे खुझली खुझली चपा चपा खुझली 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 उस रात लंगुर पहाड चोड़ कर चले गए फिर कभी सूरज और उसके पिता को लंगुरों है तंग नहीं किया अब उनके खेत में खुआ फसल लूग दी थी तो कैसी लगी बच्चो कहानी? उमीधे आपको मज़ा आया होगा तो अब हम कहानी पर कुछ बात करते हैं अगर सूरज की जगह आप होते तो लंगुरों को भगाने के लिए क्या करते? सूरज की तरह आपने भी कभी किसी समस्या का हल खो जा था? अगर हाँ तो फिर बताईए ज़रा क्या? धन्यवाद बच्चो इतने ध्यान से कहानी सुनने और हमारे साथ बात करने के लिए अगली बार हम फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ तब तक ऐसे ही कहानीों को आप पढ़ते और सुनते रहिए बाई बाई